दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जो नाइन्थ में है और अभी बहुत ही प्रॉब्लम में चल रहे हैं कि किसी सब्जेक्ट में हो सकता है कि वो फेल हो रहे हैं, किसी सब्जेक्ट में हो सकता है कि उनको कम Marks9 हैं। उनका एम जो है टेंथ का वो बहुत बड़ा है, उनका ड्रीम जो है वो बहुत बड़ा है और वो जिस परसेंट में पहुंचना चाहते हैं उस परसेंट में पहुंच नहीं पा रहे। तो क्या वो मेहनत करेंगे टू मंथ में, क्या वो नाइन्टी परसेंट तक पहुँच सकते हैं? तो पूरी की पूरी मैं प्लानिंग बताऊंगा और वो ईजिली आराम से 90% तक वो पहुंच सकते हैं। दोस्तों बस अगर आप इस प्लानिंग को अगर आप फॉलो करोगे तो आराम से आप 90% लास्ट के टू मंथ के स्टडी से भी ला सकते हो नाइन्थ क्लास में। क्या क्या करना चाहिए आपको, जैसे अगर आप देखोगे तो आज है सिक्स फेब और ये जो मंथ है 28 तक ही है। Then इसके बाद हम अगर फर्स्ट मार्च से लेंगे तो हम ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी तक स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि उसके बाद हमारे सबमिशन और ये सब चीज़ें चालू हो जाएगी। शायद ट्वेंटी के बाद भी मैं थोड़ा बहुत कर सकता हूँ, बट मैं इतना ही ले रहा हूँ। अब यहाँ पे इसी ड्यूरेशन में ये फेब और मार्च में ऐसा मेहनत करना कि जैसे मैं आराम से नाइन्टी प्लस परसेंट में पहुँच जाऊँ। तो सर मैं ऐसा क्या करूँ? तो दोस्तों आपको थ्री डेज प्लानिंग फॉलो करना पड़ेगा, वन टू थ्री। जैसे ऐसे थ्री डेज प्लानिंग मेरा हमेशा से फेमस है, आप चाहिए तो इसको फोर डेज प्लानिंग भी ले सकते हो, four five seven days planning. चलो मैं आपको इसको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, सेवन डेज प्लानिंग मैं आपको दे रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मंडे, फिर ये ट्यूसडे, then यहाँ पे वेनसडे, then यहाँ पे थर्सडे, then यहाँ पे फ्राइडे, एंड then यहाँ पे सैटरडे, एंड then finally यहाँ पे संडे। ऐसा आपके पास एक प्लानिंग होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप देखोगे तो आपके पास पाँच से छः वीक मिलेंगे आपको स्टडी करने के लिए। मंडे अगर आप, आप अगर समझो आप अपने क्लास में जा रहे हो, अभी आपके क्लासेस भी चालू होंगे और क्लासेस में सिलेबस आपका चल रहा होगा। अगर जो क्लासेस नहीं जा रहा होगा या जो खुद से पढ़ रहा होगा, सबके लिए मैं एक टाइम बना दे रहा हूँ। जैसे इवनिंग में आपको सिक्स थर्टी को बैठ जाना है पढ़ने के लिए, सिक्स थर्टी को आपको बैठ जाना है एंड सिक्स थर्टी से लेके सेवन थर्टी तक एक स्लॉट आपको बनाना है। Then इसके बाद सेवन फोर्टी फाइव से लेके एट फोर्टी फाइव तक स्लॉट नंबर सेकेंड होना चाहिए। Then इसके बाद एट फिफ्टी से नाइन थर्टी का एक स्लॉट होना चाहिए। Then इसके बाद टेन फिफ्टीन से लेके इलेवन फिफ्टीन तक एक ऐसा स्लॉट आपका चलना चाहिए। अभी से ये आदत हो जानी चाहिए क्योंकि नेक्स्ट ईयर ट्वेल्थ टेंथ है तो मेहनत बहुत ज़्यादा करना होगा। अब देखो यहाँ पे ये वाले ड्यूरेशन में आप क्या कर सकते हो, लर्निंग कर सकते हो, कोई भी सब्जेक्ट्स का आप लर्निंग करो। ये वाले ड्यूरेशन में आपको क्या करना चाहिए, ये वाले ड्यूरेशन में भी आप लर्निंग कर सकते हो। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको टाइम बहुत कम मिल रहा है, अराउंड फोर्टी मिनट्स का टाइम मिल रहा है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, कुछ आपका रिटर्न वर्क है यहाँ पे आप कवर कर सकते हो। एंड then ये वाले पार्ट में आपको अभी से आदत डाल देना है, मैथ्स का प्रैक्टिस करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, रात का एक घंटा मैथ्स का प्रैक्टिस होना चाहिए। अगर इस वीडियो को अगर पेरेंट्स भी देख रहे हैं तो अपने बच्चों को एक घंटा मैथ्स के प्रैक्टिस में बिठाना है, कुछ भी हो जाए तो एक घंटा मैथ्स प्रैक्टिस करना है। और ये लर्निंग के ऊपर दिया हूं और रिटर्न वर्क के लिए भी दिया हूं। ये आपका स्लॉट रेगुलर का फिक्स होना चाहिए ऐसे। अभी समझो सब्जेक्ट्स कैसे पढ़ना है, फॉर एग्जांपल अगर आज मैं साइंस पढ़ रहा हूँ, साइंस है, साइंस वन है अगर मेरा, तो साइंस वन के साथ मैं लर्निंग की बात मैं कर रहा हूँ, साइंस वन के साथ मैं चाहूँ तो पॉलिटिकल पढ़ सकता हूँ। फिर अगर मैं यहाँ पे साइंस वन है तो उसके साथ मैं साइंस टू पढ़ सकता हूँ। फिर यहाँ पे मैं साइंस टू ले रहा हूँ तो उसके साथ मैं हिस्ट्री ले सकता हूँ। देन अगर मैंने यहाँ पे ज्योग्राफी लिया तो मैं साथ में हिंदी का जो भी लर्निंग वर्क है, जो ग्रामर प्रैक्टिस जो भी है वो मैं कर सकता हूँ। देन यहाँ पे मराठी है, और मराठी के साथ अगर एप्रिसिएशन या कुछ आप लर्न कर रहे हो, स्थूलवाचक कुछ लर्न कर रहे हो, तो यहाँ पे आप मराठी के साथ इंग्लिश का ले सकते हो। देन यहाँ पे फिर से आप अपना जो सब्जेक्ट्स है, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हमने साइंस के सब्जेक्ट्स कवर कर दिए, देन एस एस टी के सब्जेक्ट्स में हमने हिस्ट्री भी ले लिया, ज्योग्राफी भी ले लिया, पॉलिटिकल भी ले लिया, कवर हो गया। एंड देन इसके बाद हिस्ट्री तो हमने दो दिन <coughs> लर्न कर दिया। देन एस एस टी भी हो गया, साइंस भी हो गया, मैथ्स तो हम रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं, एक घंटा रेगुलर हमारा मैथ्स प्रैक्टिस हो रहा है, मैथ्स तो रेगुलर आएगा। हिंदी, इंग्लिश, मराठी। अब देखो यहाँ पे हिंदी भी हो गया, दिखाई दे रहा है वो हिस्ट्री दो दिन नहीं है, सॉरी एक दिन वो हिंदी है और एक मराठी है और इंग्लिश हो गया। सैटरडे को आप क्या करो पता है, रिवीजन, और संडे के दिन आपके स्कूल का जो भी वर्क है, आपके स्कूल का जो भी काम है उसे आप कंप्लीट करने पे टाइम दो और थोड़ा बहुत पढ़ोगे और थोड़ा बहुत इंजॉयमेंट करो। बाकी आपके अगर आपने इस तरह से अपने स्टडी को रखा, एक दिन दो सब्जेक्ट्स कवर होने चाहिए, याद रखना, वन डेज टू सब्जेक्ट। अगर वन डे में अगर दो सब्जेक्ट्स अगर आप नहीं कवर कर पा रहे हो तो बहुत दिक्कत होगा। एक दिन में एक सब्जेक्ट नहीं करना, एक दिन में दो सब्जेक्ट्स, उस तरह से अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आराम से आप उस परसेंट तक पहुंच सकते हो। अब यहाँ पे आपको <coughs> क्या क्या हम हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि अगर समझो एसएसटी है, साइंस है, मैथ्स है, बाद में इंग्लिश है, हिंदी है, मराठी है। आपको प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है? इंग्लिश में आपको ग्रामर में प्रॉब्लम आ रहा है, एप्रिसिएशन के लर्न में प्रॉब्लम आ रहा है, हिंदी में आपको ग्रामर में प्रॉब्लम आ रहा है, राइटिंग स्किल में प्रॉब्लम आ रहा है, मराठी में भी वही सेम एप्रिसिएशन, स्थूलवाचक के ब्रीफ आंसर। एंड देन इसके बाद आपको राइटिंग स्किल एंड ग्रामर में प्रॉब्लम आ रहा है। ये सब के वीडियोस दोस्तों बने हुए हैं। अगर आप टेंथ के वीडियोस को अगर आप सिस्टमेटिक देखोगे सेम टू सेम सिलेबस में आपको आएगा। एक दो टॉपिक अगर आप जो आपको अलग से चाहिए आप नीचे कमेंट करना, हम आपको दे देंगे। एप्रिसिएशन के लिए अगर आप कमेंट करोगे तो एप्रिसिएशन आपका चालू हो गया। आज आई थिंक आपका इंग्लिश का एप्रिसिएशन आया हुआ है, आज मॉर्निंग में आ भी गया है या शायद फाइव थर्टी के आसपास आएगा। तो इंग्लिश का एप्रिसिएशन भी आपका पूरा का पूरा आ रहा है। एसएसटी में हम ईजी ट्रिक लेकर आएंगे टेंथ की तरह, ईजी ट्रिक आपको भी देंगे। साइंस में भी हम ईजी ट्रिक देंगे, लर्निंग ट्रिक की, बहुत ही सिंपल सिंपल वर्ड्स में ईजी ट्रिक हो जाएगा। जैसे मैंने बोला कि मैंने साइंस वालों को टेंथ वालों को याद कराया था फीफा वर्ल्ड कप, उससे उनको एक पूरा का पूरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट, एक पूरा का पूरा ब्रीफ आंसर था, वो पूरा का पूरा याद हो गया था। वैसे ही मैथ्स का तो लेक्चर चल रहा है, अगर आप चाहोगे तो इसके हम लाइव वीडियोस लेंगे, लाइव लेक्चर्स लेंगे और ऑलरेडी वन शॉट वीडियो देंगे। और साथ में अगर आप चाहते हो आईएमपी क्वेश्चन आपको भी चाहिए तो हम आपको आईएमपी क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करेंगे। बस उसे आप फॉलो करो, उससे ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so so much दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाओ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर वीडियो नाइन्थ के देख रहे हो तो नीचे कमेंट करो, जिससे मुझे पता चलेगा कि आप नाइन्थ वाले हो, तो मैं आपके लिए और ज़्यादा टाइम दूंगा। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।